Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं short story The Cask of Amontillado. इस शॉर्ट स्टोरी को लिखा है Edgar Allan Poe ने, जो कि एक अमेरिकन राइटर थे। The Cask of Amontillado, cask कहते हैं शराब के बर्तन को, और अमोंटियाडो एक्चुअल में शराब की एक किस्म है। Edgar Allan Poe ने इस शॉर्ट स्टोरी को नवंबर 1846 में पब्लिश किया। इस शॉर्ट स्टोरी की सेटिंग है एक अननेम्ड इटालियन सिटी। इस शॉर्ट स्टोरी के अंदर दो मेन कैरेक्टर्स हैं। एक है मॉन्ट्रेसर जो कि नरेटर है इस स्टोरी का, और सेकंड वन फॉर्चुनाटो जो कि मॉन्ट्रेसर का दोस्त है। ये शॉर्ट स्टोरी रिवेंज और मर्डर के बारे में है। मॉन्ट्रेसर जो कि नरेटर है इस स्टोरी का, वो एक बदले के लिए मर्डर प्लान करता है और वो मर्डर है फॉर्चुनाटो का जो कि उसका दोस्त है। इसलिए ये शॉर्ट स्टोरी एक मर्डरर के पॉइंट ऑफ व्यू से बताई गई है। मॉन्ट्रेसर जो कि स्टोरी का नरेटर है, वो इस मर्डर को करने के 50 साल के बाद इस स्टोरी को सुना रहा है। तो चलिए स्टोरी को देखते हैं हम। कहानी शुरू होती है मॉन्ट्रेसर से, जो कि नरेटर है इस स्टोरी का। मॉन्ट्रेसर मर्डर प्लान कर रहा होता है फॉर्चुनाटो का। वो मर्डर इसलिए करना चाहता है कि वो फॉर्चुनाटो से बदला लेना चाहता है। उसके मुताबिक एक वक्त में फॉर्चुनाटो ने उसे ज़ख्मी किया था और उसकी बेइज्जती की थी। उसी बेइज्जती का बदला लेना चाहता है वो फॉर्चुनाटो से। बदला लेने के लिए वो एक मंसूबा बनाता है और मंसूबा वो इतनी अक्लमंदी से बनाता है कि किसी को पता भी ना चल सके। अपने मंसूबे को पूरा करने के लिए वो जश्न के दिन का इंतखाब करता है, यानी कि कार्निवाल टाइम। वो इसलिए जश्न के दिन का इंतखाब करता है ताकि कोई उसको पहचान ना पाए और वो अपने मंसूबे में आसानी से कामयाब हो जाए। बहुत चालाकी के साथ वो ये सारा काम करता है। उसको पता है कि फॉर्चुनाटो को शराब बहुत पसंद है। फॉर्चुनाटो को शराब पीना और चखना बहुत पसंद है और उसे अमंटियाडो किस्म की शराब बहुत पसंद होती है। मॉन्ट्रेसर को ये बात पता होती है। वो फॉर्चुनाटो के पास पहुंचता है और बहुत ही खूबसूरत अंदाज में उसके साथ बातचीत करता है। फॉर्चुनाटो को भी उसका रवैया पसंद आता है। मॉन्ट्रेसर फॉर्चुनाटो को बताता है कि उसे अमंटियाडो शराब की एक किस्म मिली है और वो चाहता है कि फॉर्चुनाटो उसको चखे और अपनी राय दे। फॉर्चुनाटो जब इस बात को सुनता है तो उसको बहुत अच्छा लगता है और वो चाहता है उस शराब को चखना। वो अपनी दिलचस्पी जाहिर करता है, लेकिन मॉन्ट्रेसर उसको कहता है कि वो शराब जिस जगह पर मौजूद है वहाँ पर नाइटर बहुत ज़्यादा है और नमी भी बहुत ज़्यादा है, तो उसके लिए मुश्किल होगा वहाँ पर जाना। लेकिन फॉर्चुनाटो वहाँ जाने में अपनी दिलचस्पी जाहिर करता है। मॉन्ट्रेसर ये सुनकर उसके साथ चल पड़ता है।
मॉन्ट्रेसर फोर्चुनाटो को मारने के लिए एक तह खाने का इंतखाब करता है, जिसे हम वॉल्ट कहते हैं, और वो उस तह खाने में अपने तमाम नौकरों को भी छुट्टी दे देता है ताकि किसी को भी उसके मंसूबे का पता न चले और वो उसमें आसानी से कामयाब हो जाए। मॉन्ट्रेसर फोर्चुनाटो को लेकर उस तहखाने में पहुंचता है। जब फोर्चुनाटो मॉन्ट्रेसर के साथ वहां पहुंचता है तो वो चलने में थोड़ा लड़खड़ाता है और उसके सर पर पहनी हुई टोपी के ऊपर जो रिंग होती हैं, जो बेल्स होती हैं, वो बजना शुरू हो जाती हैं। वो दोनों आगे बढ़ते जाते हैं उस तहखाने के अंदर। आगे बढ़ते हुए तहखाने की नमी और नाइटर की बदबू की वजह से फोर्चुनाटो खांसने लगता है। मॉन्ट्रेसर जब उसको देखता है तो उसे वापस चलने का कहता है, लेकिन फोर्चुनाटो उसे मना कर देता है। इस पर मॉन्ट्रेसर फोर्चुनाटो को शराब देता है। शराब पीकर वो दोनों आगे बढ़ते जाते हैं। रास्ते में मॉन्ट्रेसर फोर्चुनाटो को अपने ख़ानदान के बारे में बताता है, लेकिन फोर्चुनाटो उसमें कोई दिलचस्पी जाहिर नहीं करता। ये देखकर मॉन्ट्रेसर को और गुस्सा आता है और बेइज्जती महसूस होती है और वो दोनों आगे बढ़ते जाते हैं। उनके रास्ते में कुछ कब्रें भी आती हैं। मॉन्ट्रेसर उनके बारे में भी बात करता है, लेकिन फोर्चुनाटो उसमें भी कोई दिलचस्पी जाहिर नहीं करता और वो दोनों आगे बढ़ते जाते हैं। आगे बढ़ते हुए नाइटर की बदबू और बढ़ती जाती है और फोर्चुनाटो और ज़्यादा खांसना शुरू कर देता है, लेकिन अमोंटियाडो शराब को चखने के लिए वो बहुत ज़्यादा बेताब होता है, इसलिए वो दोनों आगे बढ़ते जाते हैं, यहाँ तक कि वो तह खाने की आखिरी हद तक पहुँच जाते हैं। जब वो आखिरी हद तक पहुँचते हैं तो मॉन्ट्रेसर फोर्चुनाटो को बताता है कि यहाँ पर अंदर अमोंटियाडो शराब पड़ी हुई है। फोर्चुनाटो उस शराब को चखने के लिए अंदर जैसे ही जाता है, मॉन्ट्रेसर उसे एक चेन के साथ बांध देता है दीवार के साथ। फोर्चुनाटो ये देखकर बौखला जाता है, लेकिन क्योंकि वो शराब में इतना ज़्यादा मगन होता है कि उसे पता ही नहीं होता कि उसके साथ क्या हो रहा है। इसके बाद मॉन्ट्रेसर अपने मंसूबे को मुकम्मल करने में लग जाता है, यानी कि फोर्चुनाटो को वो उस दीवार में दफन करने की तैयारी शुरू कर देता है। वो एक एक करके ईंट लगाना शुरू कर देता है दीवार में। फोर्चुनाटो की चीखों की आवाज़ उसको आती रहती है पीछे से, लेकिन उसे फ़र्क नहीं पड़ता और वो ईंटें लगाना जारी रखता है। यहाँ तक कि वो आखिरी ईंट लगाने से पहले फोर्चुनाटो को देखता है और फोर्चुनाटो उससे कहता है कि अपना ये मजाक ख़त्म करो और खुदा के लिए मुझे जाने दो। वो आखिरी ईंट लगा देता है और हंस के उसे कहता है कि ये सब मैं खुदा के लिए ही कर रहा हूँ, और उसके बाद वो फोर्चुनाटो को उस दीवार में दफन कर देता है। वो वहाँ से जाने लगता है तो आखिरी दफ़ा उन बेल्स की, जो उसकी टोपी के ऊपर, फोर्चुनाटो की टोपी के ऊपर बेल्स लगी होती हैं, उसकी आवाज़ सुनता है और वहाँ से चला जाता है। स्टोरी के एंड पर वो किसी को ये स्टोरी सुना रहा है और उसको बताता है कि पचास साल से फोर्चुनाटो उस दीवार में दफन है और कोई भी उसका सुकून ख़राब नहीं कर पाया, और यहाँ पर ये स्टोरी ख़त्म हो जाती है।
अब स्टोरी को तो हमने देख लिया, अब थोड़ा इसका Analysis भी कर लेते हैं। The Cask of Amontillado, इसका हमने प्लॉट देखा। इस प्लॉट के अंदर सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ है यूनिटी ऑफ इफ़ेक्ट। मतलब ये कि इस प्लॉट के अंदर हर एक लाइन, हर एक वर्ड एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ है और हर एक लाइन, हर एक वर्ड इक्वली इम्पोर्टेंट है। तो यूनिटी ऑफ इफ़ेक्ट देखते हैं हम इसका असर ऑडियंस पे। ऑडियंस हर एक वर्ड, हर एक लाइन को बहुत ज़्यादा गहराई में देखते हैं, उसे पढ़ते हैं। नंबर टू पर है इसके जो कैरेक्टर्स हैं, स्टैटिक कैरेक्टर्स हैं इसके अंदर, इस शॉर्ट स्टोरी के अंदर। किस तरह से दोनों कैरेक्टर शुरू से एंड तक सेम हैं, उनमें कोई चेंजिंग नहीं देखते हम पूरी शॉर्ट स्टोरी के अंदर। उसके बाद है शॉर्ट स्टोरी के थीम्स। इस शॉर्ट स्टोरी के अंदर डिफरेंट थीम्स हैं, लाइक रिवेंज। इस शॉर्ट स्टोरी के अंदर रिवेंज दिखाया गया है मॉन्ट्रेसर ने जो फॉर्चुनाटो से लेना था। उसके बाद है मर्डर, फॉर्चुनाटो का मर्डर। उसके बाद इसके अंदर थीम है be careful of who you trust, मतलब आप किस पे यकीन करते हैं उसके लिए केयरफुल रहें। तो डिफरेंट थीम्स हैं इस शॉर्ट स्टोरी के अंदर। उसके बाद इस शॉर्ट स्टोरी को हम एक हॉरर स्टोरी कहेंगे क्योंकि ये हॉरर से भरी हुई है, ये मर्डर के बारे में है, रिवेंज के बारे में है, इसलिए हम इसको हॉरर स्टोरी कहेंगे। ये शॉर्ट स्टोरी बहुत ज़्यादा आयरनी से भरी हुई है, आयरॉनिक बहुत ज़्यादा है। इसका हर वर्ड, हर स्टेटमेंट, हर लाइन आयरनी से भरी हुई है। सबसे पहली आयरनी हम देखते हैं फॉर्चुनाटो। फॉर्चुनाटो नेम का मतलब है फॉर्चुनेट वन, मतलब कि किस्मत वाला, जबकि पूरी स्टोरी में हम इसका उल्ट देखते हैं। फॉर्चुनाटो की किस्मत नहीं बल्कि बदकिस्मती देखते हैं पूरी स्टोरी के अंदर। उसके बाद हम जो वो बेल उसकी बजती है उसकी टोपी के ऊपर, तो एंड पे हम देखते हैं कि बेल बजती है जब मॉन्ट्रेसर उसको पूरी तरह उस दीवार के अंदर दफना देता है। जबकि पुराने वक्तों में जब भी किसी को दफनाना होता था तो बेल बजाई जाती थी ताकि ये देख लें कि वो इंसान ज़िंदा तो नहीं, लेकिन यहाँ पर उसका उल्ट है। उसके अलावा मॉन्ट्रेसर शुरू में, स्टोरी के शुरू में फॉर्चुनाटो से बहुत हंस कर, बहुत स्माइलिंग फेस से मिलता है, जिससे फॉर्चुनाटो को लगता है कि वो बहुत फ्रेंडली है, इसलिए वो उस पर यकीन कर लेता है। जबकि उसके अलावा उसकी जो सैटनिक डीड्स हैं, उसके सैटनिक आइडियाज़ हैं, उसका हमें नहीं पता होता। तो ये भी आयरॉनिक है। Then जब फॉर्चुनाटो उस तहखाने के अंदर चल रहा होता है तो नाइटर की स्मेल उसे चढ़ जाती है, तो मॉन्ट्रेसर कहता है कि वापस चलते हैं क्योंकि वो नहीं चाहता कि वो मर जाए या उसे कोई मसला हो, जबकि उसका उल्ट वो सोच रहा होता है, वो उसे मारने के लिए ही लेके जा रहा होता है, लेकिन वो ऐसे शो करवाता है जैसे उसे उसका बहुत एहसास है, इसलिए वो उसको वापस लेकर जाना चाहता है।
उसके अलावा लास्ट में मॉन्ट्रेसर किसी को कहानी सुना रहा होता है कि पचास साल पहले उसने फॉर्चुनाटो के साथ क्या किया। तो यहाँ पर रीडर के माइंड में आता है कि मॉन्ट्रेसर पर वो यकीन करे या ना करे, वो जो कह रहा है वो सच है भी या नहीं, और फिर उसने ये काम किया तो उसको उस पर कोई अफसोस भी नहीं है। तो ये भी बहुत ज़्यादा आयरॉनिक है। उसके अलावा symbolism, the cask of Amontillado के अंदर फॉर्चुनाटो का डाउनफॉल और अल्टीमेट डेथ उसकी दो रीजंस होती हैं। दो चीज़ों को वो सिंबलाइज करता है। वन, कि वो बहुत ज़्यादा ड्रंक था, उसने बहुत ज़्यादा शराब पी हुई थी, इसकी वजह से वो अपनी मौत के ज़्यादा करीब गया। और नंबर टू, उसका इंटरेस्ट शराब के अंदर, उसके शराब में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी थी, इसलिए उसने उसको उस जगह को विज़िट करने का सोचा और वो मॉन्ट्रेसर के साथ उस तहखाने में गया। तो ये दो चीज़ों को सिंबलाइज करती है। सिंपल वर्ड्स में हम ये कहेंगे कि ये शॉर्ट स्टोरी एक वेल रिटन स्टोरी है, जिसके अंदर एक हम टोटल इफ़ेक्ट देखते हैं रीडर के ऊपर, ऑडियंस के ऊपर। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।